नमस्कार मित्रो मैं हूँ मोहित आप देख रहे टेक्निकल वाट्स आप सभी का मैं हाड़ दिखा दिख स्वागत करता हूँ टेक्निकल वाट्स चैनल पर तो अपरेंट कुछ समय पहले साउमे ने चाइना में लॉंच किया था Redmi smartwatch मतलब की rebrand मतलब यह साउमी का पुराना आदत है rebrand करने का चाइना में कुछ और नाम इंडिया में कुछ और नाम तीसरे देश में कुछ और नाम हाला कि यह जो smartwatch हैं आने वाला redmi का यह इंडिया का BIS certification में list हो जुका है ये बहुती जली launch होने वाला है, तो ये कब launch हो सकता है तो दोस्तों ये जो launch हो सकता है जैसे कि rumors निकल कि RF हरवरी या March में ये launch हो सकता, मतलब एक से देड़ महिने में ये पका हो चुका है कि ये जो है launch होने वाला है इंडिया में, मैं इसका price की बात करो तो यह जो मी वाच लाइट जब चाइना में लॉँच हुआ था तो मैं इंडियन प्राइस के हिसाब से बात करो तो इसका प्राइस रखा गया था 3400 रुपे लेकिन दोस्तों अब यह कहा जा रहा है कि यह जब स्मार्ट वाच इंडिया में लॉँच होगा तो इसका प्राइस होने वाला अंडर 5000 मतलब कि 4000 भी हो सकता है 4000 भी हो सकता है या 4999 भी हो सकता है तो चलिए अब मैं कुछ features के बार में बात कर लेता है उसमें क्या-क्या features मिल जाता है तो इसमें मिल जाता है क्या मिल जाता है 1.4 इंच का display मिल जाता है वही मैं resolution की बात करूँ तो इसमें मिल जाता है 320 into 320 का pixel मिल जाता है तो दोस्तो इसी का मैं weight की बात करूँ तो इसका जो weight है 35 gram और इसमें क्या मिल जाता है automatic brightness control मिल जाता है जो कि दोस्तो धूब वगेरा में आप लोग जाते ही होंगे तो mobile में कैसे मतलब brightness automatic ही change हो जाता है तो इसमें भी automatic ही change हो जाएगा मतलब display के तरफ देखने में कोई भी कठीना ही नहीं आने वाली है और देखेंगे इसमें क्या मिल जाता हार्ट rate monitor भी मिल जाता और बहुत ही सारा fitness tracker भी मिल जाता है जैसे कि दोस्तो आप लोग चलते हैं तो step count वगेरा का option आता है बहुत सारे fitness मतलब smart watch या band में तो दोस्तो इसमें भी मिल जाता है बहुत ही सारे fitness mode भी मिल जाता और इसमें मिल जाता है Bluetooth 5.0 का support मिल जाता है और इसमें up to 50 meter का water resistance भी मिल जाता है और देखिए इसमें मिल जाता है 230 mh का battery मिल जाता है जो कि दोस्तो इस smart watch को आप लोग चार्ज करें पाएंगे मातर दो ही दो घंटे में और देखिए इसमें 9 days का battery backup भी मिल जाता है मतलब Redmi smart watch आने वाला फर्वरी या मार्स तक तो यह पका हो गया कि आने वाला BIS certification में भी यह list हो चुका है तो फिलाल दोस्तो आज के video में बस इतना ही था वीडियो अच्छा लगा हो तो एक like कर दे मेरी YouTube challenge को subscribe कर दे और हाँ इस video को भी share करना ना बोले तब तक के लिए आज के video में बस इतना ही था तब तक के लिए जैहिंत बंदे mantram